Hello everyone, welcome back to my channel. तो चलिए आज हम एक बहुत ही आसान और टेस्टी सा नाश्ता बनाएंगे जो खाने में बहुत टेस्टी लगता है और इसे बनाना भी आसान है। आप चाहे तो इसे सुबह सुबह बनाकर अपने बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने ये दो कप सूजी ले लिया है। इसके साथ हम डाल देंगे इसमें आधा कप दही। दही को इस तरह से मिला लिया है और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे। अब वही कटोरी से मैंने आधा कटोरी पानी लिया था, अब वो भी डाल दिया है और अब हम इसमें मिक्स कर देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे ढककर 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम मसाला बना लेते हैं। उसके लिए मैंने ये तीन चम्मच इसमें तेल डाल दिया है और ये आधा चम्मच के करीब सरसों के दाने डाल दिए हैं और ये एक प्याज और एक हरी मिर्च को काट कर इस तरह से मैंने डाल दिया है। अब हम इसे दो मिनट के लिए इसे भून लेंगे। अब हम इसमें मैंने एक टमाटर काट के डाला है। अब हम इसे दो मिनट के लिए और भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें कटी हुई शिमला मिर्च डाल देंगे। ये आधा शिमला मिर्च था जिसे मैंने काट लिया था और ये कुछ करी पत्ता है जिसे मैंने डाल दिया है। अब हम इन सब चीज़ों को फिर से दो मिनट के लिए भूनेंगे। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। आधा चम्मच के करीब मैंने हल्दी पाउडर डाला है, आधा चम्मच के करीब मैंने मिर्च पाउडर डाला है और ये एक चम्मच पाव भाजी मसाला डाला है। और आधा कप पानी डालकर इसे इस तरह से थोड़ी देर मिला लेंगे।
और हम इस तरह से इसे चलाते हुए इसका जो पानी है उसे हमें सुखाना है और हम इस तरह से सुखा लिया है हमने। उसके बाद आधा कप और पानी डालकर इसे करीब तीन मिनट के लिए पकाया है, पकने के लिए छोड़ दिया। अब हम इसे देख लेते हैं। सूजी और दही को जो हमने मिक्स करके रखा था उसे एक बार चेक कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और आधा चम्मच मैंने डाला है इसमें बेकिंग सोडा। थोड़ा सा पानी डालकर हम इसका गाढ़ा सा घोल तैयार करेंगे। इस तरह का घोल रहना चाहिए दोस्तों। अब हम एक बार अपने ये मसाले को देख लेते हैं। तो मसाला करीब करीब सूख चुका है। हमें इसी टाइप का मसाला चाहिए। तो मैंने इसमें से आधा मसाला निकाल लिया था। अब हम थोड़े से मसाले के ऊपर जो सूजी का बैटर बनाया था उसको इस तरह से डाल देंगे और इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। जब ये इस तरह से पक जाए तो इसे हम हल्के हाथों से इस तरह से पलट देंगे। आप इसे आराम से पलटें, नहीं तो ये टूट सकता है। ये बहुत सॉफ्ट होता है और टूट जाता है। तो हम इसे उलट पलट कर इस तरह से सेक लेंगे।
लीजिए, हमारा नाश्ता बनकर तैयार है। दोस्तों, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ये नाश्ता खाने में बहुत टेस्टी लगता है। देखने में जितना ये टेस्टी लग रहा है, खाने में उससे भी ज़्यादा है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.